गाइस सैमसंग ने अपना Samsung Galaxy M zero two launch कर दिया है फाइनली इंडिया के अंदर और काफ़ी ठीक ठाक प्राइस पर है। सैमसंग की तरफ से ऐसी प्राइस बहुत ही कम देखने के लिए मिलती है। वैसे तो फ़ोन मार्केट के हिसाब से इतना अच्छा नहीं है, बट सैमसंग की ब्रांडिंग को देखते हुए फ़ोन काफ़ी अच्छा है। बात करते हैं इसके दो बत्तीस वाले वेरिएंट की, जो बेस वेरिएंट है वो सिक्स ट्रिपल नाइन का लॉन्च हुआ है। एक इंट्रोडक्टरी ऑफर के तौर पर ये आपको सिक्स सेवन डबल नाइन का पड़ जाएगा। मगर हम बात करते हैं यहाँ पर तीन बत्तीस वाले वेरिएंट की, जो अपर वेरिएंट है वो आपको पड़ता है लगभग सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का, यानी कि सात हज़ार पाँच सौ के आसपास का। और हम बात करते हैं माइक्रोमैक्स के इन 1B की, तो वो भी आपको अंडर सेवन थाउजेंड और अंडर एट थाउजेंड मिलता है। दो प्लस बत्तीस जी वाला जो वेरिएंट है वो आपको मिलता है सिक्स ट्रिपल नाइन का और सेवन ट्रिपल नाइन का हमें मिलता है फोर प्लस सिक्सटी फोर वाला वेरिएंट। यहाँ पर तीन बत्तीस वाला कोई भी वेरिएंट है नहीं। तो काफ़ी ठीक बात है, आप सिर्फ एक हज़ार रुपये जंप करते हैं तो आपको दो जी बी की रैम एक्स्ट्रा मिल जाती है और थर्टी टू जी बी की स्टोरेज भी एक्स्ट्रा मिल जाती है। तो मेरे ख्याल से आपको चार चौंसठ ही लेने में फ़ायदा है, बट अगर आप फिर भी दो बत्तीस की तरफ जाना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा कंपेरिजन बन जाता है ये। इसको हम लेते हैं इस वीडियो में, शुरुआत करते हैं इनकी डिस्प्ले से। डिस्प्ले में आपको दोनों में कोई दिक्कत नहीं होगी, दोनों ही आपको 6.5 इंच के आसपास की नोच वाली डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। सामने की तरफ आपको बैक साइड में दोनों में ही डुअल कैमरा देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पर 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी लेंस है और साथ में आपको fingerprint sensor मिलता है यहाँ पर Micromax in 1B में, जिसकी स्पीड काफ़ी ठीक ठाक है और यहाँ पर कोई भी fingerprint sensor आपको देखने के लिए नहीं मिलता है Samsung Galaxy M zero two के अंदर। सामने की तरफ आपको 8 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है Micromax in 1B में और केवल 5 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है आपको Samsung Galaxy M zero two में। माइक्रोमैक्स के फ़ोन से काफ़ी अच्छी पिक्चर्स आती हैं, फ्रंट कैमरा से भी बैक कैमरा से मैंने टेस्ट किया हुआ है, फुल रिव्यू किया हुआ है, तो इसे मैंने पर्सनली यूज़ किया है तो मैं कह सकता हूँ। बाकी Samsung Galaxy M zero two का जो रिजोल्यूशन है फ्रंट कैमरे का वो भी काफ़ी कम है, पाँच मेगापिक्सल है। तो जाहिर सी बात है कि माइक्रोमैक्स का इन 1B यहाँ पर तो क्लियर विनर निकलता ही है फ्रंट कैमरा के मामले में भी। और अगर हम बात करते हैं fingerprint sensor के मामले में तो ये एक एक्स्ट्रा ऑप्शन हमें मिल जाता है, जबकि आप सब जानते हैं कि एक fingerprint sensor बढ़ाने के चक्कर में कंपनीज ने अपने प्राइस की जो है फ़ोन के जो प्राइस हैं वो एक ही हज़ार रुपये इंक्रीज़ भी किए हैं और लोगों ने उसे पसंद भी किया है। तो fingerprint sensor एक अच्छा ऑप्शन हमें अंडर सेवन थाउजेंड देखने के लिए मिल जाता है। दोनों में हमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, बट जो चार्जर है काफ़ी डिफरेंस है। वहाँ पर टेन वाट का चार्जर हमें देखने के लिए मिलता है Micromax in 1B में और केवल साढ़े सात वाट का जो चार्जर है वो हमें देखने के लिए मिलता है Samsung Galaxy M zero two के अंदर। दोनों फ़ोन ही हमारे एंड्रॉइड 10 पर आते हैं, जबकि दो बत्तीस वाला जो वेरिएंट है माइक्रोमैक्स का वहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है Android Go, but four plus sixty four वाले में फुल एंड्रॉइड वर्जन देखने के लिए मिलता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अपना बजट एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा बढ़ाइएगा और फोर प्लस सिक्सटी फोर वाला आठ हज़ार रुपये के अंदर आपको Micromax in 1B का जो वेरिएंट है वो फुल एंड्रॉइड के साथ मिलेगा, वो आप आराम से बाय कर सकते हैं। स्टॉक एंड्रॉइड आपको Micromax in 1B में देखने के लिए मिलेगा, और जबकि इसके अंदर Samsung Galaxy M zero two में आपको सैमसंग का अपना यू आई देखने के लिए मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं ओवरऑल कंक्लूजन की, तो इस बार सैमसंग ने काफ़ी अच्छा काम किया है, एक अच्छा फ़ोन लॉन्च किया है, बट मार्केट की जो कंडीशन उसको बीट नहीं कर पाया है। और एक बार फिर से हमें Micromax का जो इन 1B है वो एक क्लियर विनर निकल करके आता है हर चीज़ में, क्योंकि प्रोसेसर भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव हमें मिलता है जो ट्वेल्व नैनोमीटर पर फैब्रिकेट है और एट कोर्स हैं इसके अंदर कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री की जो टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक हैं। तो यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाती है Micromax In1B के अंदर। अगर हम बात करते हैं Samsung Galaxy M zero two की, तो वहाँ पर हमें मीडियाटेक की तरफ से आने वाला ट्वेंटी एट नैनोमीटर वाला एक चिपसेट मिलता है जो कि क्वाड कोर है, ऑक्टा कोर भी नहीं है, और जिसके अंदर कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री की कोर्स हैं और वो केवल वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक हो सकती हैं। इसका नाम है मीडियाटेक का six seven three nine W. तो हम सब क्लियरली कह सकते हैं कि यहाँ पर परफॉर्मेंस के मामले में Samsung Galaxy M zero two बिल्कुल भी कहीं भी आसपास नहीं है Micromax In1B के। गेमिंग की अगर हम बात करते हैं तो Micromax में आप फ्री फायर वगैरह खेल पाओगे, but Samsung Galaxy M zero two में मुश्किल है कि आप फ्री फायर वगैरह को ओपन भी कर पाओ। तो आप समझ सकते हैं कि गेमिंग के लिहाज से बिल्कुल भी ये फ़ोन नहीं है, जबकि आपको ये एक एडवांटेज देखने के लिए मिल जाता है Micromax In1B में। तो गेमिंग काफ़ी अच्छी है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, बैटरी भी ठीक ठाक है दोनों ही फ़ोन्स के अंदर वैसे तो, लेकिन यहाँ पर हम टेन वाट का चार्जर है तो एक अच्छा एडवांटेज ले जाता है हमारा Micromax In1B, और साथ में हमें देखने के लिए मिलता है fingerprint sensor. तो काफ़ी अच्छे बेटर ऑप्शंस हमें Micromax In1B के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। तो हमारे ख्याल से इसका जो बैटल है वो क्लियरली विन करता है Micromax In1B। आप सभी को अंडर एट थाउजेंड और under seven thousand Micromax In1B की तरफ ही जाना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आप बताना आपके क्या है विचार, नीचे कमेंट बॉक्स में। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।